नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ jaiswal sir, सभी प्यारे मित्रों का वेलकम, अभिनंदन है सभी मित्रों को, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बात करेंगे बाल विकास शिक्षा शास्त्र चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के क्लास नंबर फोर की बात करेंगे। ये फोर्थ नंबर क्लास है और विकास और वृद्धि की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम टोटल जो है आपके यहाँ पे सात से आठ क्लास करने वाले हैं, क्योंकि आप बुक में देखते होंगे कि बस ज़्यादा से ज़्यादा पचास से साठ क्वेश्चन दे दिए जाते हैं, जो आपका पूरे क्वेश्चन क्लियर नहीं होता है, चैप्टर आपका क्लियर नहीं होता है। तो बाल विकास और अवधारणा से लगभग हम एक सौ सत्तर से एक सौ अस्सी क्वेश्चन लेंगे, जो पूरा चैप्टर आपका क्लियर करेगा क्वेश्चन के माध्यम से, एमसीक्यूज के माध्यम से। तो आइए शुरू करते हैं सीडीपी की क्लास, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के क्लास नंबर थ्री का पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। इस क्लास में पच्चीस महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चन रहने वाले हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, प्रारंभिक अवस्था में शिशु अत्यधिक होता है, बहिर्मुखी होता है, निस्वार्थ होता है, स्वकेंद्रित होता है, परोपकारी होता है। आपका कमेंट फीडबैक आ चुका है कि प्रारंभिक अवस्था में शिशु जो होता है अत्यधिक रूप में किस प्रकार होता है, तो स्वकेंद्रित होता है। किस पर? स्वकेंद्रित की बात कर रहे हैं। तीसरा ऑप्शन क्यों हो जाएगा, क्योंकि ना तो बहिर्मुखी होता है, ना ही निस्वार्थ होगा, ना ही परोपकारी होगा, तो क्या हो जाएगा, स्वकेंद्रित हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों का सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं दूसरा प्रश्न क्या दिया गया आप लोगों की स्क्रीन पर दिया गया है कि निम्नलिखित में से क्या है प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण और लाजवाब प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मध्य जो है बाल्यावस्था की विशेषता है। तो मध्य बाल्यावस्था सभी लोग जानते हैं, किसकी बात कर रहे हैं, मध्य बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, ये तीन ऐसी अवस्थाएं जो प्रश्न आपके तीन से चार प्रश्न इन अवस्थाओं से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मध्य बाल्यावस्था की विशेषताएं बताना है। अमूर्त रूप से सोचने तथा वैज्ञानिक तर्क का प्रयोग करने की योग्यता विकसित होती है। बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ करता है। अधिक, अधिगम मुख्य रूप से संवेदी एवं चालक गतिविधियों द्वारा घटित होती है। यह शारीरिक वृद्धि एवं विकास बहुत तेज गति से होता है। तो सभी जानते हैं कि जब बच्चा मध्य, देखिए बाल्यावस्था जो होता है छः से लेकर बारह वर्ष तक होता है, और इसमें मध्य पूछा जाएगा तो लगभग आठ से नौ वर्ष वह कहलाएगा मध्य बाल्यावस्था। तो मध्य बाल्यावस्था की श्रेणी में बच्चा क्या करता है, बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देता है। ये आपको ध्यान देना, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। तीसरा प्रश्न यह है कि बाल्यावस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय होता है कि समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोवैज्ञानिकों के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना है। यह है कि बच्चे दुष्ट रूप में पैदा होते हैं और उन्हें सभ्य बनाना होता है। यह कि बच्चे शून्य से शुरुआत करते हैं और उनके गुण पूरी तरह से परिवेश द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। यह हम फोर्थ ऑप्शन की बात कर रहे हैं। ये विभिन्न सांस्कृतिक संदर्भों में सार्वभौम रूप से समान होता है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, प्रश्न ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बाल्यावस्था की अवधारणा से अभिप्राय पूछा गया है। किसकी बात करें, बाल्यावस्था की अवधारणा के अभिप्राय पूछा जा रहा है।
मतलब इसका आशय क्या हो जाएगा, इसका अभिप्राय यही होगा दोस्तों कि समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोवैज्ञानिकों के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना हो जाएगी। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चौथा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। I hope सभी प्यारे मित्र वीडियो की एक बार दिल से अवश्य लाइक कर दिया होगा। अपने परिवार, टीटी परिवार, शिक्षकों के परिवार, Jaiswal Coaching Center की बात कर रहे हैं। चौथा प्रश्न है दोस्तों, मानव विकास की वह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है। नाम कहे होंगे सुनहरा पल चल रहा है, सुनहरी हवाएं चल रही हैं, सुनहरा अच्छा है, सुनहरा वातावरण है, लेकिन ऐसे ही हम बालकों में क्या होती है, बालकों में सुनहरा अवस्था कहा जाता है। वह सुनहरा अवस्था शैशवावस्था है, बाल्यावस्था है, आपका किशोरावस्था है या प्रौढ़ावस्था की बात कर रहे हैं, तो आपका जवाब एक ही होगा, वह बाल्यावस्था होता है। जी हाँ, बालकों की जो सुनहरी अवस्था आएगी वह बाल्यावस्था कहलाती है। पांचवा प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं होता। देखिए उत्तर और पूर्व ये शब्द आपको ध्यान देना है। मान लीजिए कोई अवस्था है, जन्म से लेके छः वर्ष तक सभी लोग जानते हैं, जीरो से लेके शैशवावस्था, छः से बारह अवस्था बाल्यावस्था और बारह से अठारह किशोरावस्था कहलाती है। ठीक है, अब इसमें देखिए अगर पूर्व पूछा जाता है तो आधा कर लेना है, तीन साल पहले का हो जाएगा और तीन साल बाद का लेना है। तो तीन साल पहले का मतलब एक से जन्म से लेके तीन वर्ष क्या हो जाएगा, पूर्व किशोरावस्था हो जाएगा, और आपका तीन से लेके छः वर्ष तक उत्तर किशोरावस्था हो जाएगा। अब बाल्यावस्था ज़्यादातर पूछा जाता है, तो पूर्व बाल्यावस्था क्या जाएगा, बाल्यावस्था की श्रेणी छः से बारह है, तो छः से नौ हो जाएगी हमारी पूर्व बाल्यावस्था और नौ से बारह हो जाएगी उत्तर बाल्यावस्था। तो नौ से बारह वर्ष तक पूछा गया है कि उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त क्या नहीं होगा। देखिए साधारण खेलों के लिए शारीरिक दक्षता अधिगम आवश्यकता होती, ये भी हो जाएगा। व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त करता है, हम उम्रों के साथ रहने को सीखता है, तो ये सारी चीज़ें उत्तर बाल्यावस्था की श्रेणी में बालक करता है। लेकिन एक पुरुष या स्त्री के सामाजिक भूमिका प्राप्त करना यह बालक नहीं करता है। तो आपका बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक आज question negative option B option हो जाएगा। छठवां प्रश्न क्या दिया गया कि छह से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग के बालकों की विशेषताएं क्या होगी। मतलब पूरी तरह से बाल्यावस्था की बात कर रहे हैं, या हम कह सकते हैं बाल्यावस्था की विशेषताएं क्या होगी। ठीक है, बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगम करता होता है, सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होता है, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करता है, या बालक सीखने में रुचि नहीं रखता है। देखिए छः से ग्यारह वर्ष आयु के बालकों की जो विशेषताएं दिए गए हैं, ठीक है, विशेषताओं में आपको ध्यान देना है कि बालक सीखने में रुचि नहीं रखता है। पहले यह दे दिया कि बालक स्वाभाविक एवं सक्रिय अधिगमकर्ता से होता है, सीखने के लिए शिक्षकों पर निर्भर होता है, बालक शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करता है। तो ये सारी चीज़ें शिक्षकों से ज्ञान प्राप्त करता है। लेकिन रुचि की अगर बात करें तो बालक सीखने में जो है रुचि नहीं लेता है बाल्यावस्था में, लेकिन जब किशोरावस्था में जाता है तो सीखने में रुचि लेने लगता है। कोई भी डाउट हो कमेंट करके फीडबैक करके जरूर बताएं।
सातवां प्रश्न है कि छः या सात वर्ष का बालक है जो दूसरे के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है, क्योंकि वह बहुत छोटा होता है, क्योंकि वह अहम केंद्रित होता है, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं होता है, क्योंकि वह कल्पनाशील होता है। तो छः या सात वर्ष का बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने के योग्य नहीं होता है, क्योंकि प्यारे मित्रों वह अहम केंद्रित होता है। ये ध्यान दीजिएगा, बच्चा अगर छः से सात वर्ष का स्टेज अवस्था है तो वह कैसे किस प्रकार का होता है, उनके विचार जो होते हैं अहम केंद्रित होते हैं। B option correct option right answer हो जाएगा। आठवां प्रश्न आ चुका है। आई होप सभी प्यारे मित्र दिल से हर एक क्वेश्चन को अटेंड कर पा रहे होंगे, अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। आठवां प्रश्न यह है कि दल या गैंग का सदस्य होने से समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था से बेहतर होता है। निम्न में से कौन सा कथन इस विचार के विपरीत होगा? विपरीत मतलब विलोम की बात करेंगे। क्या वह वयस्कों पर निर्भर न होकर सीखता है, जिम्मेदारियों को निभाना सीखता है, अपने समूह के प्रति वफादार होना सीखता है, या छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करते हुए अपने गैंग के सदस्यों के से लड़ाई मोल लेता है? देखिए, दल या गैंग सदस्य होने के समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था में बेहतर होता है। देखिए, समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था, कौन सा कथन इस विचार के विपरीत होगा? तो समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था में कथन है कि वयस्कों पर निर्भर न होकर वह सीखता है बच्चा, जिम्मेदारियों को भी निभाता है, क्योंकि समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था की बात कर रहे हैं, अपने समूह के प्रति वफादार होना सीखता है, लेकिन छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करते हुए अपने गैंग सदस्यों से लड़ाई का मोल लेना, यह बच्चा जो है समाजीकरण उत्तर बाल्यावस्था में नहीं सीखता। यह कथन इस विचार के विपरीत हो जाएगा। According to question right option number D हो जाएगा। नौवां प्रश्न बहुत ही बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है, 25 प्रश्न करने वाले हैं इस क्लास इस सेशन की बात करेंगे। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, वय संधि काल में निम्न में से कौन जो है बाह्य अभिव्यक्त नहीं होगा? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है। हम बात कर रहे हैं बाह्य अभिव्यक्त की बात कर रहे हैं। प्रभुता सत्ता के विपरीत विरोध, अशांति की बात करेंगे, आत्मनिर्भरता के प्रति आग्रही की बात कर रहे हैं, सक्रिय खेलों के स्थान पर बैठे रहकर खेलने के हम किसकी बात कर रहे हैं, अधिक पसंद की बात कर रहे हैं। तो वय संधिकाल में कौन सा बाह्य अभिव्यक्त नहीं होगा? देखिए, प्रभुता सत्ता के विपरीत विपरीत विरोध ये भी होगा, अशांति हो सकता है, आत्मनिर्भरता के प्रति आग्रही हो सकता है, लेकिन सक्रिय खेलों के स्थान पर बैठकर या बैठ रहकर खेलना अधिक पसंद, ये जो है आपका वय संधिकाल में बाह्य अभिव्यक्ति नहीं होगा। ठीक है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दसवां प्रश्न आइए जान लेते हैं, समझ लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है कि इनमें से कौन सा कथन जो है मिडिल स्कूल स्तर विद्यार्थियों में सहमत नहीं रखता है। देखिए, मिडिल स्कूल ये सभी लोग जानते हैं, इस नाम से परिचित होंगे सभी लोग, ठीक है। तो ऐसा कथन आपको बताना है, ठीक है, कि जो मिडिल स्कूल स्तर के विद्यार्थियों के विकास के सहमत नहीं रखता, अर्थात नहीं मतलब निगेटिव नकारात्मक। तो वो ऑप्शन हमें देखना पड़ेगा कि सामाजिक व्यवहार उत्तरोत्तर समय समूह के आदर्शों से प्रभावित होता है। इस अवस्था में अधिकांश बालक तीव्र गति से वृद्धि प्राप्त नहीं करते हैं, या बौद्धिक एवं सामाजिक व्यवहार पर स्व प्रभाविकता का महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, या अधिकांश विद्यार्थी विशेष रूप से स्वकेंद्रित हो जाते हैं।
तो सभी लोग जानते हैं कि मिडिल स्कूल की अगर हम बात करते हैं तो मिडिल स्कूल में जो है स्वकेंद्रित हो जाते हैं, यह नहीं होगा क्योंकि मिडिल स्कूल में नहीं होते। अगर प्राथमिक की बात करें तो प्राथमिक ही हो जाएगा, लेकिन मिडिल स्कूल में यह आपका कथन जो है सहमत या विकास सहमत नहीं होगा विद्यार्थियों के मिडिल स्कूल के स्तर की बात करेंगे तो। डी ऑप्शन according to question right option number सही हो जाएगा। इलेवेंथ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों? जी हाँ, खिलौने की आयु कहा गया है, पूर्व बाल्यावस्था को, उत्तर बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को या उपरोक्त सभी को। दोस्तों काफ़ी बार ये आपके टीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, सभी लोग जानते हैं किसकी बात कर रहे हैं, टीटी एग्जाम में, और पीएसटीटी में भी पूछा गया है प्राथमिक, ठीक है, सभी लोग जानते हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती में भी ये पूछा गया प्रश्न है। तो खिलौने की आयु दोस्तों किसको कहा जाता है? सभी लोग जानते हैं, हम उत्तर बाल्यावस्था की ना बात कर, हम पूर्व बाल्यावस्था की बात करेंगे। काफ़ी जगह उत्तर बाल्यावस्था दिया रहता है, लेकिन खिलौने की आयु जो होती है पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है। बारहवां प्रश्न दोस्तों यह है कि इनमें से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं होगी। देखिए बाल्यावस्था का बहुत सारे प्रश्न बनते हैं क्योंकि किशोरावस्था, शैशवावस्था ये थोड़ा नॉर्मल होते हैं, बहुत पूछे जाएंगे, लेकिन प्रेजेंट टाइम में अगर देखा जाए टीटी एग्जाम में अभी तक जितने भी दो तीन सालों से देखा जाए कि पूर्व बाल्यावस्था से ज़्यादा प्रश्न पूछे, यानी कि बाल्यावस्था से प्रश्न ज़्यादा बनते हैं, पूर्व और उत्तर बाल्यावस्था। तो यहाँ पर ये इसको ध्यान देना, इस चैप्टर को थोड़ी थोड़ी चीज़ें होती हैं, आप माइंड में लेंगे, बहुत ही अच्छा प्रिपरेशन में आपको मदद करेंगे, हेल्प करेंगे, जिससे आपका स्कोर आउट ऑफ थर्टी में बेहतर हो सके और पच्चीस प्लस हो सके। तो दोस्तों कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं होगी? दल समूह रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो दल और समूह रहने की अवस्था जो है पूर्व बाल्यावस्था की नहीं हो जाएगी, फिर हमारी कहलाएगी उत्तर बाल्यावस्था में आता है। बाकी अनुकरण करता है बच्चा, प्रश्न करता है और खेलने की अवस्था कहलाएगी पूर्व बाल्यावस्था, हमने पिछले भी क्वेश्चन कर चुके हैं। तेरहवां प्रश्न दिया गया आपके स्क्रीन पर दिया गया है कि शर्म तथा गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है। बच्चे को देखते होंगे शर्म करने है, कहता है मुझे गर्व है। शर्म और गर्व ये जो भावनाएं हैं विकास के शैशवावस्था में होता है, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में, या बात कर रहे हैं हम वृद्धावस्था की बात कर रहे हैं। देखिए वृद्धावस्था तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, ठीक है। अगर हम बात करें किशोरावस्था की तो शर्म और गर्व जैसी भावना का विकास, विकास की बात कर रहे हैं, ये ध्यान देना है, परिपक्वता की बात नहीं कर रहे हैं। परिपक्वता आपका किशोरावस्था में होगा, लेकिन विकास किस अवस्था में होता है तो विकास आपके बाल्यावस्था में होता है, ये आपको ध्यान देना है। फोर्टीन्थ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या होगी। क्या प्रश्न पूछा जा रहा है? मनोवैज्ञानिक विशेषता, बहुत ही समझदार, समझने वाला प्रश्न है, ठीक है, समझने वाला प्रश्न है दोस्तों कि बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या होगी, ठीक है। परनिर्भरता होगी, सामूहिकता की भावना, धार्मिकता होगी या अनुकरणात्मक का अभाव की बात कर रहे हैं, अनुकरणात्मक प्रवृत्ति का अभाव की बात कर रहे हैं। तो बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या होगी? सामूहिकता की भावना की बात कर रहे हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, सभी कमेंट करेंगे, इसके बाद दस क्वेश्चन और करेंगे। एक प्रसमान बारह वर्ष की आयु में के बच्चे में सबसे अधिक क्या होना चाहिए? ये ये भी ध्यान देना, क्या प्रश्न है? एक प्रसमान बारह वर्ष की आयु दिया गया है, ठीक है, प्रश्न समझना बहुत ही जरूरी है। एक प्रसमान बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक क्या होना संभव होता है? कि कुल प्रेरक समन्वय में कठिनाई होती है, वयस्कों में खुश रहने के बारे में दुश्चिंता की अनुभूति होती है, या अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना है, या समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी की बात कर रहे हैं। तो एक प्रसमान बारह वर्ष की आयु में बच्चे में सबसे अधिक संभव क्या होता है? समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी होती है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिक्सटीन्थ नंबर प्रश्न है, सोलहवां प्रश्न है कि पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से अधिक जुड़ा होता है? शैशवावस्था से, बाल्यावस्था से, किशोरावस्था से, या बात कर रहे हैं प्रौढ़ावस्था की बात कर रहे हैं। आपका कमेंट, आपका फीडबैक, आपका ओपिनियन शर्मान है। सभी प्यारे मित्रों का वेलकम, अभिनंदन है हर एक भाई बहन, हर एक गृहिणी का जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर, अध्यापक, अध्यापिका बनना। जायसवाल सर सभी का स्वागत, अभिनंदन करते हैं। दोस्तों ऐसा पद दिया गया है संवेगात्मक क्रांति और अवस्था बताना है, सबसे अधिक जुड़ा हुई अवस्था जो होती है संवेगात्मक क्रांति, जब शब्द दे दिया जाए तो आपके किशोरावस्था की ऑप्शन की बात कर रहे हैं। सत्रहवां प्रश्न दिया गया है कि वह अवधि जो वयस्कता के संक्रमण की पहली पहल करती है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों ऐसी अवधि, ऐसी अवस्था जो वयस्कता के संक्रमण की पहल करती हो, मध्य बाल्यावस्था, पूर्व क्रियात्मक अवधि, बाल्यावस्था की समाप्ति या किशोरावस्था की बात कर रहे हैं। सभी जानते हैं संक्रमण आए, संक्रांति आए, क्रांति आए, एक ही ऑप्शन पकड़ के चलना है, वह है किशोरावस्था। जी हाँ, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सहपाठियों का दबाव जब सबसे अधिक प्रभाव डालता है वह प्रारंभिक अवस्था पर है, मध्य बाल्यावस्था पर है, प्रारंभिक किशोरावस्था पर है या उत्तर अवस्था पर। देखिए सहपाठियों का दबाव, सहपाठियों का दबाव मतलब होता है कि हम जैसे चार पांच लोग दोस्त लोग हैं, अब दोस्त में से कोई दो तीन ओपिनियन ये होता कि नहीं आज ये करना है, नहीं ये करना है, और एक बच्चा एक साथी बोला नहीं करना है, तो उसमें क्या होता है ये दबाव बन जाता है। तो यही बताना है कि सहपाठियों का दबाव जो है सबसे अधिक प्रभाव डालता है किस अवस्था पर डालता है, तो सभी लोग जानते हैं उत्तर किशोरावस्था पर डालता है। सहपाठियों का जो अधिक प्रभाव डालता है वह उत्तर किशोरावस्था। देखिए पूर्व किशोरावस्था कब से रहेगा, बारह से लेके आपका पंद्रह रहेगा, और पंद्रह से लेके अठारह या सोलह से लेके अठारह वर्ष क्या हो जाएगा हमारा उत्तर किशोरावस्था हो जाएगा।
उन्नीसवां प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किशोरावस्था के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं दिया गया है। किसकी बात कर रहे हैं? किशोरावस्था के संदर्भ की बात कर रहे हैं। कई नवीन आंतरिक या बाह्य परिवर्तन दिखाई देता है, यह आयु अत्यधिक संवेगात्मक होती है, वृद्धि अपनी चरम सीमा तक पहुंचने का प्रयास करती है या आत्मचेतन, आत्मचेतना कम हो जाती है। देखिए किशोरावस्था में संदर्भ में जो कथन दिया गया कई नवीन आंतरिक और बाह्य परिवर्तन दिखाई देता है, बिल्कुल कथन सत्य है। वह आयु अत्यधिक संवेगात्मक होती है, हमने पढ़ चुका, संवेगात्मक तीव्र शब्द आता है, ठीक है, संक्रमण शब्द आता है, क्रांति शब्द आता है, तो ये सारे किशोरावस्था की बात करेंगे। और बुद्धि अपनी चरम सीमा तक पहुंचने का प्रयास करती है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन आत्मचेतना कम होना ये आपका निगेटिव हो जाएगा किशोरावस्था के संदर्भ में, तो आपका यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों बीसवां प्रश्न क्या दिया गया है कि सोलह वर्षीय रवि अपने आप में पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है। तो वह विकसित कर रहा है, किसकी विकसित कर रहा है? नियमों के प्रति घृणा को विकसित कर रहा है, स्वायत्तता की विकसित कर रहा है, किशोरावस्थात्मक आपके अकड़पन देखते होंगे का, काफ़ी सारे बच्चों में जब किशोरावस्था की स्टेज में बच्चा होता है, बारह से अठारह अवस्था की स्टेज में जब बच्चा होता है उसमें अकड़पन होता है, इसी की बात कर रहे हैं या परिपक्वता की बात कर रहे हैं। तो सोलह वर्षीय की बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, सोलह वर्षीय मतलब बाल्यावस्था की बात कर रहे हैं, बाल्यावस्था के बाद का अवस्था किशोरावस्था में होता है। और सोलह वर्षीय रवि अपने आप में पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, वह स्वायत्तता को विकसित कर रहा है। इक्कीसवां प्रश्न है, पांच प्रश्न और करने वाले हैं दोस्तों। स्टेनले हॉल के अनुसार अधिक तनाव और तूफान की अवस्था प्रौढ़ावस्था को कहते हैं, बाल्यावस्था को कहते हैं, किशोरावस्था को कहते हैं, या दोस्तों आपके शैशव काल की अवधि को कहते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। हम बात करें स्टेनले हॉल की बात कर रहे हैं और इनके अनुसार अधिक तनाव और तूफान की जो अवस्था होती है वह हमारी कौन सी अवस्था कहलाती है? किशोरावस्था कहलाती है। जी हाँ, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है। आपका कमेंट, आपका फीडबैक शर्मान है। बाईसवां प्रश्न है कि इनमें से किसका विकास किशोरावस्था में नहीं होता है, इसलिए हमें मान, मालूम होना चाहिए किशोरावस्था में क्या विकास होता है, विशेषताएं मालूम होना चाहिए, ठीक है, और कि, आपके बाल्यावस्था की मालूम होना चाहिए और शैशवावस्था की मालूम होना चाहिए। तो किशोरावस्था में अहम केंद्रिता, अभिरुचता, तर्क शक्ति और प्रेक्षण की योग्यता, देखिए हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो अहम केंद्रिता जो होती है वह शैशवावस्था में होती है, ये आपको देना है। एक से पाँच तक बच्चा होगा, जीरो से पाँच तक जब बच्चा होता है उसमें बच्चा होता है अहम केंद्रिता होता है। लेकिन किशोरावस्था में जो है वह अभिरुचियाँ, तर्क शक्ति, प्रेक्षण की योग्यता, ये सारी चीज़ें विकास होगी। अहम केंद्रिता का विकास पहले ही हो जाता है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न क्या दिया गया है कि बाल विकास के किस चरण में विपरीत लिंग की ओर अधिकतम आकर्षण दिखता है? शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या वयस्क अवस्था की बात कर रहे हैं। तो सभी जानते हैं हम ऑप्शन नंबर सी की बात कर रहे हैं, किशोर किशोरावस्था की बात कर रहे हैं, बारह से अठारह वर्ष की बात कर रहे हैं। चौबीसवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सी अवधि किसी की विकासशील अवस्था में सामान्यतः संघर्ष की अवधि कहलाती है? जी हाँ, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है। ऐसी अवधि दोस्तों जो किसी की विकासशील अवस्था में, ध्यान दीजिएगा, बच्चों की, बालक बालिकाओं, विद्यार्थी शिक्षार्थियों की विकासशील अवस्था जो सामान्यतः संघर्ष की अवधि कहलाती है, शैशवावस्था है, बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है, या दोस्तों वयस्क की अवस्था कहलाएगी। तो एक ही ऑप्शन करेंगे, वह हम करेंगे किशोरावस्था की बात कर रहे हैं। पच्चीसवां प्रश्न है इस सेशन का, इस क्लास का, क्लास नंबर फोर्थ का, कि विकास की कौन सी अवस्था है जो तनाव एवं तूफान की अवस्था कहलाती है। सभी जानते हैं हम किशोरावस्था की बात कर रहे हैं, सी ऑप्शन की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों ये सेशन, ये क्लास आपको कैसे लगा, 25 प्रश्न करेंगे और ये चैप्टर से टोटल हम 170 या 75 या 80 क्वेश्चन करने वाले हैं। लगभग 2 से 3 क्लासेज और करेंगे और पूरी हर एक क्वेश्चन, हर एक सेशन इंपॉर्टेंट करेंगे, छोटा छोटा सेशन को पकड़ेंगे और सिलेक्शन की तैयारी मजबूत करेंगे। क्योंकि जब घर का कोई होम का निर्माण होता है, उसकी अगर नींव मजबूत है दोस्तों, तो ऊपर कितनी भी मंजिल बनाई जा सकती है। उसी प्रकार प्रिपरेशन में एक पॉइंट छोड़ना हमारी गलती होती, क्योंकि वहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो कोई भी डाउट नहीं होगा, हर एक डाउट क्लियर होगा, हर एक क्वेश्चन, हर एक कंसेप्ट क्लियर होगा, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन 101% श्योर है। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट कंसेप्ट पर। सभी मित्रों को धन्यवाद।